हेलो ना सलाम अलैकुम friends, welcome to the kitchen ka Zaika। तो आज हम आ गए हैं बहुत ही सिंपल बहुत ही टेस्टी रेसिपी के साथ, जो कि है masoor की दाल और methi bhaji ka tadka. तो आज हम बनाने जा रहे हैं masoor और मेथी दाल का तड़का। बहुत ही आसानी से बन जाता है। एक छोटी कटोरी हम ले रहे हैं यहाँ पे methi bhaji. इसको अच्छे से हमने कट कर लिया है बारीकी से और वॉश करके निकाल लिया है। तो इस तरह से हमने methi bhaji को रेडी कर लिया है। और masoor की दाल हम ले रहे हैं पाव किलो भर की। तो फ्रेंड्स बहुत ही टेस्टी ये रेसिपी बनने वाली है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। तो हमने यहाँ पे methi bhaji ले ली है और दाल को हमने आधा घंटा पहले ही अच्छे से भिगा के रख लिया है। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। गैस को मैंने ऑन कर दिया है। अब हम इसमें डालेंगे तीन लहसुन। लहसुन को हल्का कुचल के डालें। फिर हम डालेंगे आधा डली प्याज। आधा डली हमने बाद में तड़के के लिए भी डालना है। तो एक मीडियम साइज़ का प्याज मैं ले रही हूँ। एक चम्मच भर का हम डालेंगे नमक। नमक टेस्ट के हिसाब से डालें। तीन से चार सूखी मिर्च डालेंगे और नेक्स्ट हम डालेंगे हमारी methi bhaji. तो एक कटोरे भर का मैं methi bhaji ले रही हूँ। तो फ्रेंड्स मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। और अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो अब हम इसको अच्छे से मिक्सअप कर देंगे। गैस को मैंने ऑन कर दिया है। तो एक बॉईल आने के बाद हम क्या करेंगे, फ्लेम को स्लो कर देंगे और दाल को हमने अच्छे से गलने देना है। तो पाँच से दस मिनट के अंदर आपकी जो दाल है वो अच्छे से गल जाएगी। तो आप देख सकते हैं मैंने पाव किलो भर की दाल ली थी, अच्छे से गल गई है ये। तो इस तरह से हमने दाल को अच्छे से गला ली है। तो 50% हमारी जो ये दाल है वो बन के रेडी हो चुका है। चलिए कर लेते हैं हम अब यहाँ पर तड़के की तैयारी। तो अब हम रख लेंगे एक भगोना। इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच घी का। तो हम यहाँ पे घी का तड़का लगा रहे हैं। अगर आपको घी नहीं डालना है तो आप ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। अगर अगर आपको पसंद है तो आप बटर भी डाल सकते हैं। तो नेक्स्ट हम डालेंगे इसमें तीन से चार लहसुन, हल्के से मैंने कुचल के डाला है। हल्के से इसको फ्राई करेंगे। उसके बाद हम डालेंगे इसमें प्याज। तो आधा प्याज हमने दाल में डाला था और आधा प्याज जो है हम यहाँ पे तड़के में यूज़ करेंगे। तो एक मीडियम साइज़ का प्याज मैंने लिया था। तो एक छोटा चम्मच हम डालेंगे इसमें राई, एक चम्मच भर का हम डालेंगे इसमें ज़ीरा। हल्के से इसको फ्राई कर लेंगे। जो प्याज है वो थोड़ा सा गोल्डन कलर में हो जाएगा, ब्राउन कलर में। फिर हम डालेंगे इसमें एक छोटा चम्मच हींग और नेक्स्ट हम डालेंगे थोड़े से कड़ी पत्ता। दो डंडी भर का मैं कड़ी पत्ता ले रही हूँ। इसको हल्के से मिक्सअप करेंगे ताकि एक हल्का सा क्रंचीनेस आ जाए। नेक्स्ट हम डालेंगे तीन चॉप किए हुए टमाटर और तीन से चार हरी मिर्च। अच्छे से इसको मिक्सअप करेंगे इस तरह से। एक छोटा चम्मच हम डालेंगे इसमें हल्दी और आधी चम्मच हम डाल रहे हैं इसमें लाल मिर्च पाउडर। बस कलर के लिए हम ऐड करें, इसमें ऑलरेडी मैंने सूखी मिर्च डाला हुआ है, हरी मिर्च हमने डाला है, तो इतना तीखापन हमको काफ़ी है। तो अच्छे से इसको मिक्सअप कर लेंगे। अब हम इसको ढक देंगे पाँच मिनट तक स्लो फ्लेम पे और जो टमाटर है उसको हम अच्छे से गला लेंगे तब तक जब तक ये सॉफ्ट नहीं हो जाता। तो चलिए पाँच मिनट हो चुके हैं, ओपन करके देखते हैं। तो टमाटर जो है वो अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है, आप देख सकते हैं। फिर नेक्स्ट हमने जो दाल गला कर रख ली थी अलग से, वो हम इसमें डाल देंगे। तो बहुत ही आसानी से हमारी यहाँ पे masoor methi dal बन जाती है, ज़्यादा इसमें मेहनत नहीं लगती। फिर डालेंगे हम एक गिलास भर का पानी। अगर आपको कंसिस्टेंसी जिस हिसाब से चाहिए, अगर थोड़ी सी पतली चाहिए तो थोड़ी सी ज़्यादा वाटर ऐड कर लें, वरना एक गिलास भर का पानी काफ़ी है। फिर अब इसको हम ढक के पाँच मिनट तक हाई टू फिर स्लो फ्लेम पे पका लेंगे, यानी कि एक बॉईल आने के बाद हम दाल को स्लो पे पका लेंगे। तो आप देख सकते हैं जो दाल है हमारी वो तकरीबन बनके रेडी हो चुकी है। तो इतनी कंसिस्टेंसी काफ़ी है दाल की, आप देख सकते हैं। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही जल्दी हमारी ये रेसिपी बन जाती है। तो फ्रेंड्स, हमारे यहाँ पे masoor methi dal का जो तड़का है वो बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है। इसको आप गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं। अपने फैमिली, अपने फ्रेंड्स, अपने मेहमानों को खिलाएं, खाएं और खुश रहें। और लास्टली हम इसमें डालेंगे एक चम्मच भर का घी। तो जल्दी से मेरे इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट सेक्शन में लिखें कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। Thanks For Watching.